नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज सुबह के इस वीडियो रिपोर्ट में। और 2019 से 22 सेशन की पार्ट थ्री की परीक्षा रूटीन पर जो है एक बारी अपडेट देना चाहते हैं। जैसा कि कल आप लोगों को अपडेट मिला था जिसमें कहा गया था कि आप लोगों का सोमवार की शाम तक जो है डेट शीट जारी कर दिया जाएगा, एग्जामिनेशन रूटीन जारी कर दिया जाएगा यूनिवर्सिटी की तरफ से। तो अभी आप लोग relax boys and girls, part three examination routine जो है तैयार है, बस जारी करके उसे जो है कैंसिल करना बाकी है। अब ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, कारण हम आगे की स्लाइड्स में जानते हैं। तो देखिए यहाँ पे एक जो आज खबर निकल करके सामने आई है, समय पर फॉर्म नहीं भरा, अब दे रहे हैं बीमारी का आवेदन। यूनिवर्सिटी कई छात्र जो है कल पहुँचे हैं, देर शाम तक पहुँचे हैं और उन्होंने जो अपनी बीमारी की जो है आवेदन दी है। परीक्षा विभाग में जाकर के कहा है कि एक बार फिर से जो है फॉर्म का डेट जो है आगे बढ़ाते हुए इन सभी का फॉर्म भरवाना चाहिए। अब ऐसी ऐसी जो है समस्याएँ उत्पन्न हो जाती है तब यूनिवर्सिटी भी जो है डेट शीट जारी नहीं करती। हालांकि यूनिवर्सिटी के पास भी ऐसे कई बहाने पड़े हुए हैं जिससे कि वो बताएगी कि अपरिहार्य कारण की वजह से जो आप लोग का डेट शीट जारी करके जो रद्द किया जाएगा। जो छब्बीस तारीख से परीक्षा प्रस्तावित है वो परीक्षा छब्बीस से नहीं होगी। अब ये प्रस्तावित तो आपको पहले ही दिख गया होगा जब एग्जामिनेशन फॉर्म भराने का नोटिस आया था दो दिसंबर को, तभी उसमें लिख दिया गया था कि छब्बीस दिसंबर से जो परीक्षा प्रस्तावित है। तो कुछ ना कुछ नोटिस जारी करना पड़ेगा जिससे कि छात्रों को ये यकीन हो जाए कि भाई छब्बीस से परीक्षा नहीं होने वाली है। <clears throat> लेकिन फिर भी आज के रिपोर्ट में क्या कहा जा रहा है, तो यहाँ पे देखिएगा कि बी आर ए बिहार बीबी में स्नातक पार्ट थर्ड की परीक्षा का फॉर्म नहीं भरने वाले छात्र अब परीक्षा विभाग में जो है बीमार होने का जो है आवेदन दे रहे हैं। सोमवार को भी जो कुछ छात्र परीक्षा विभाग में जो है आवेदन लेकर पहुंचे। अपने आवेदन में जो छात्र खुद और परिवार के किसी सदस्य के जो बीमार होने का जो है हवाला दे रहे हैं। छात्रों ने बताया कि उनके घर में जो है परेशानी आ गई थी, इसलिए वह समय पर जो है फॉर्म नहीं भर सके और उसकी समस्या को समझते हुए जो है परीक्षा विभाग को फॉर्म भरने के लिए जो है पोर्टल फिर से जो है खोला जाना चाहिए। हालांकि परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर संजय कुमार जी ने बोल दिया कि पोर्टल को नहीं खोला जाएगा। पार्ट थ्री में जो है चौदह हज़ार छात्रों ने परीक्षा फॉर्म नहीं भरा है और परीक्षा विभाग का कहना है कि छात्रों की परीक्षा फॉर्म भरने के लिए जो है दस दिन का समय दिया गया था। इसके बाद जो है छात्रों ने जो परीक्षा फॉर्म नहीं भरा है तो अब जो है उनका कोई डेट आगे नहीं बढ़ाया जाएगा, ऐसा तो बोला जा रहा है। लेकिन आपको फिर से एक डेट देखने को मिलेगा जिसमें दो से तीन दिनों का समय दिया जाएगा परीक्षा फॉर्म भरने के लिए। U M I S portal open किया जाएगा। U M I S portal किसके लिए ओपन किया जाता है, तो प्राचार्य लोग के लिए ओपन किया जाएगा। छात्रों को अपना प्री फिल्ड जो प्रोविजनल वाला परीक्षा फॉर्म आपने भरा था वो दिया जाएगा। जो नहीं भरे हैं वो फॉर्म भरेंगे और वो जमा करेंगे कॉलेज में, फिर वेरिफिकेशन हो करके यूनिवर्सिटी को भेज दिया जाएगा, पोर्टल के थ्रू अपडेट कर दिया जाएगा। और परीक्षा छब्बीस दिसंबर से जो होने वाली है, तो होने वाली है, होने वाली है, ऐसा जो है एक हफ्ते से सुन रहे हैं और एक महीने से सुन रहे हैं कि 26 दिसंबर से परीक्षा होने वाली है। हालांकि अब एक हफ्ते से भी कम समय बचा हुआ है, फिर भी 26 दिसंबर कहा जा रहा है। छात्रों को एटलीस्ट एक हफ्ते पहले पता चल जाना चाहिए कि उनका अगले हफ्ते से परीक्षा शुरू होने वाला है। और ऐसा कभी नहीं हुआ है, किसी भी यूनिवर्सिटी में नहीं हुआ है कि छात्रों को अगले हफ्ते परीक्षा देना है और उनके पास रूटीन ही ना हो। इसी यूनिवर्सिटी में ऐसा कारनामा जो है देखने को मिलता है। और यहाँ पे जैसा कि बताया 10 दिनों का समय दिया गया था, लेकिन फिर भी छात्रों ने फॉर्म नहीं भरा और अपने जो है बहाने सामने निकल करके उनके आ रहे हैं। अब कल के वीडियो में जो है हमने जब बोला कि रूटीन आज शाम जारी हो जाएगा, तो कई छात्रों ने हमसे ये पूछना शुरू कर दिया, सर हम मुंबई में हैं, मुंबई से आने में थोड़ा टाइम लगेगा, अगर रूटीन आ जाता तो सही रहता। कुछ यूपी में हैं, कुछ कतर में बैठे हुए हैं, तो ऐसे ऐसे लोग भी जो आउट ऑफ कंट्री भी है, कुछ कनाडा में बैठे हुए हैं। तो रूटीन अब लगता है ऐसा कि एक बार जारी होगा फिर कैंसिल होगा। कारण ये है कि जो परीक्षा केंद्र है वो भी गठित नहीं किया जा सका है, बनाने में समस्याएं आ रही है। और समस्या इसलिए आ रही है क्योंकि इलेक्शंस चल रहे हैं और म्यूनसिपल इलेक्शंस है, इसको लेकर के दिक्कतें हैं। जब ये इलेक्शंस का आ, काम ख़त्म होगा तो हो सकता है आपका एग्जामिनेशन शुरू हो जाए। अब हालांकि देखना रहता है छब्बीस दिसंबर से आपके जो रूटीन है उस पर डेट डाला गया है कि छब्बीस दिसंबर से परीक्षा शुरू होगी और पेपर फाइव की आप लोग की एक परीक्षा तो इस महीने ले ली जाएगी, ऐसा जो है यूनिवर्सिटी की तरफ से भी कहना है। अब कई छात्रों ने पूछा कि ये जीरो सेशन में जाएगा कि नहीं जाएगा, तो देखिए यूनिवर्सिटी के रूल बुक्स होती है, उस रूल बुक्स में ये भी हो, अंकित होता है कि अगर यूनिवर्सिटी इस माह परीक्षा फॉर्म भरवा रही है और इस माह अगर डेट शीट भी जारी कर देती है, परीक्षा चाहे वो अगले ही महीने हो, फिर भी जो है वो जीरो सेशन से बच जाती है। तो ऐसे रूल के मुताबिक यूनिवर्सिटी अपने आप को सेफ जोन करेगी और सेशन को भी सेफ जोन करते हुए चलेगी, क्योंकि इनके पास बहुत सारे अभी आ, मतलब प्रोन्स एंड कॉन्स है। तो यहाँ पे जो है देख सकते हैं कि इलेक्शंस भी है, ये सारे बहाने हैं अभी इनके पास जो कि बना करके शायद बच जाए। लेकिन अभी भी हमारे पास दो चार दिनों का समय जो इस हफ्ते में बाकी है, तो इसे देखते हुए हो सकता है कि कोई रूटीन इस हफ्ते तो आपको देखने को मिले ही मिले। और अब आपका क्या कहना है, मुझे अब भरोसा बिल्कुल नहीं रहा यार इन, इन न्यूज़पेपर्स पे और यूनिवर्सिटी की बातों पे, हालांकि शुरू से भी किसी को भरोसा नहीं था। तो अब देखना रहता है कि आगे क्या-क्या चीज़ें और निकल कर के सामने आती है। आपका कुछ कहना है, सवाल या सुझाव है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दे। और आप अपनी पढ़ाई कर रहे हैं कि नहीं, Question Bank आपने परचेज़ करा है कि नहीं करा है, ये ज़रूर बताइएगा। नहीं करा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया गया वहाँ से जाके Question Bank को जो है परचेज़ करिए। क्लिक शॉप जो है कैपिटल में कूपन कोड लगाइएगा, आपको 25% तक का डिस्काउंट मिलेगा। और फिर आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट कर लीजिए। तब तक के लिए मैं चलता हूँ, धन्यवाद। फिर मिलूंगा अगली वीडियो में। कोई अपडेट आएगी तो आप लोगों को ज़रूर से ज़रूर बताई जाएगी। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।